ससुराल में बैठी बेटी हमेशा पिता की चिंता करते हैं मेरे पिता स्वस्तर है, मेरे पिता प्रसंद है उसका कारण माय का बाब के कारण होता है शब्द तो माय का है लेकिन माय का मा के कारण नहीं माना जाता माय का बाब के कारण से माना जाता जब तक बेटी का पिता जिंदा रहता है, तब तक बेटी सीना तान कर अधिकार पूरवक माईके में आ सकती है, जा सकती है, कोई रोक टोक करने का साहस नहीं करता है, लेकिन पिता की मृत्व के बाद, मा चुग भईया और भावी के आधिन हो जाती है, तो माईका फिर भईय भावी की इक्षा से मिलता है, अधिकार पूरवक नहीं मिलता है, इसलिए आपने देखे होंगे प्रसंग, जब किसी की मा की मौत होती है, बेटी रोती तो है, लेकिन अपने को संभाल लेती है, लेकिन जब उसको समाचार मिलता है, कि मेरे पिता जी नहीं रहे, मेरे पिता की मौत हो गई इतना रोती है इतना रोती और जब पहली बार पिता की बृत्यू पर अपने माईके में आती है दहार मारती आती है हाहा करती आती है और सबसे पहले अपने घर के मुख्य द्वार पर पचार खा कर गिरती है बहुत देर तक देहली पर पड़ी रहती है उसको ल पापू कई बार सुनाया करते हैं कि किसी की बेटी को दुख देना हो, कुछ करने की आवश्यक्ता नहीं, उसके पिता को गालियां दे दो, बिटिया के पिता को अपशब्द कह दो, उसको मानित कर दो, बहु सब कुछ सहेगी, लेकिन मेरे बाउजी को कोई कुछ बोले, सांस के पास जाएगी, पैर पकड़ेगी, रोएगी, मा भी मागेगी, माता जी मुझे डाट लो, मुझे भटकार लो, मुझे भूकी प्यासी रख लो, मत बहु का दरजा मुझे तो, मुझे नौकरानी जैसा माल लो, लेकिन मेरी सोगंदा आपको लगे, मेरे बाउजी को क चकर काटते काटते मेरे बूडे बाप की एडियां घिस गई थी, तम मेरी शादी हुई अभी तो मेरे बाप की पीट से करजे का बोज नहीं उतराए, दिन बर भूकी रोती रहेगी, सारे घर को भोजन बना के खिला देगी, लेकिन बाप के लिए किसी ने बोला है, बेटी की मौत हो जाती है, बाप नहीं रोया करता है, चाती पर पत्थर रख लेता है, सारा गाउं महला रोता है, लाश को आंगर में देखता है, सारा गाउं फूट पड़ता है, लेकिन बाप अपनी चाती पर पत्थर रखकर आंसों को पी लेता है, लेकिन वही बाप जब पहली बार अपनी बिटिया को हाथ पकड़ कर ससराल के लिए डोली